तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मेरे पास methi है। मैंने एक बंच के करीब methi ली है और ये बिल्कुल लास्ट सीज़न है methi का और बस चली गई है समझ लीजिए methi. बहुत ही मुश्किल से जो है मंडी में मिली मुझे। तो ये मैंने सोचा क्यों ना इसका वीडियो बना लिया जाए, क्योंकि मैं हर बार methi जो है इस तरीके से सुखा के यूज़ करती हूँ साल भर के लिए। kasuri methi बना के सब्जियों में और अलग-अलग चीज़ों में डालती हूँ। तो methi को मैंने अच्छे से धो लिया था, साफ़ भी कर लिया है। ये देखिए डंडियाँ नहीं होनी चाहिए इसमें। और इस तरीके से बिल्कुल हरी methi लेनी है आपको, तभी आपकी kasuri methi है जो उसका कलर भी हरा आएगा। तो ये देखिए मैंने अच्छे से धो के इसको इस तरीके से छन्नी वाले जो है बर्तन में निकाल लिया है, ताकि पानी बिल्कुल ना रहे। पंखे के नीचे हल्का सा इसको छोड़ दिया था तो ये सूख गई है। और इसके बाद मैंने ना जो इसको इस तरीके से प्लेट में निकाल लेंगे। देखिए पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, बिल्कुल अच्छे तरीके से ये सूख गई है। इसके बाद इसको इस तरीके से एक microwave सेफ वाले जो है प्लेट में निकाल लेंगे हम और थोड़ा-थोड़ा करके हम इसको जो है तैयार करेंगे। ये देखिए इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा मैंने इसको फैला लिया है और ये बहुत ही झटपट बन के तैयार हो जाती है। इसको आप साल भर तक स्टोर करके रख सकते हो। इसकी जो खुशबू है बहुत ही अच्छी आती है। तो यहाँ पे मैंने microwave में इसको डाल दिया है और हाई पे हम इसको जो है तीस सेकंड के लिए चला लेंगे। इससे जो है इसका जो है पहले मॉइस्चर निकलेगा, उसके बाद हम इसको थोड़ा सा और चलाएंगे। तो एक बार खोल के आप दो मिनट के लिए छोड़ दीजिए, उसके बाद दोबारा आप इसको तीस सेकंड के लिए चलाएंगे। तो ऐसे रुक रुक के आपको चलाना है ताकि जो methi है इसका मॉइस्चर उड़, उड़ जाए। तो ये देखिए दो बार मैंने तीस तीस सेकंड चलाया है और आप देख सकते हो methi जैसे ना बिल्कुल सूख सी गई है, लेकिन अभी हमें इसको और सुखाना है। तो उसके बाद मैंने कम से कम इसको दो मिनट तक लगातार चलाया है। और ये देखिए बस हमारी जो methi है बनके तैयार हो गई है। प्लेट थोड़ी सी गर्म हो गई है, तो मैं आपको थोड़ा सा ठंडा हो जाए उसके बाद दिखाऊंगी। ये देखिए methi हमारी बिल्कुल अच्छे तरीके से सूख गई है। ये देखिए क्रंची और कुरकुरी सी हो गई है। ये देखिए आधी तो सूख गई है, थोड़ी सी और बची है। ये देखिए, और इसका कलर देखिए बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। बाज़ार में जो kasuri methi मिलती है ना उसका कलर बहुत ज़्यादा डल और डार्क होता है, बिल्कुल ही भद्दे कलर की मिलती है। ये कलर में भी अच्छी है, प्लस इसका जो है खुशबू बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुआ है। ये देखिए तो ये हमारी kasuri methi बनके तैयार हो गई है। बहुत ही कुरकुरी और क्रंची है। इस तरीके से हाथ से मसल के और आप इसको किसी एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हो। ये देखिए मैं आपको करीब से दिखा रही हूँ इसकी, देखिए बिल्कुल एक एक दाना अलग हो गया है। तो इस तरीके से आप खाना बनाते बनाते साइड में आप इस तरीके से methi सुखाते जाइए और इसको आप स्टोर करके रख सकते हो। इस methi को जब आप सब्जी में ऊपर से जो है डालोगे ना तो इसका जो फ्लेवर है, इसकी जो खुशबू है, इसका जो रंग है वो बहुत ही अच्छा आएगा और पूरी सब्जी जो है बहुत ही अच्छे तरीके से महक जाएगी। इसमें आपको बहुत ही कम क्वांटिटी भी यूज़ करनी पड़ेगी methi की। तो ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अच्छी recipe है और बहुत ही काम की recipe है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
फिर मिलती हूँ ऐसे ही किसी बढ़िया वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।
और फ्रेंड्स ये कुछ दूसरे वीडियोज़ हैं हमारे चैनल के जो आप क्लिक करके देख सकते हैं। Thank you.